हे गाईस वेलकम बैक टो देनी वीडियो तो आज में मेरे पास बहुत सारी यूटुब कम्यूटी की इंट्रस्टिंग न्यूज यार्थ वीडियो को एं तक देखते रहना है रोचो और या भाई यार चैनल को सब्स्क्राइब करना भाई मत बूला एक सेकंड तो लगता है कर लो सब्सक्राइब यहां पर मैं आप लोगो डेली यूटुब कम्यूटी के रिटेड भाई इंट्रस्टिंग न्यूज आप लोगो देता रहता हूं बरतेब निपली न्यूज की तरह फ़र बात कर लेते हैं रजद दलाल एंड राजवीर फिटनेस की भाई कॉन्ट्र रेस्ट हो चुका है विकोज भाई ऐसा रजवीर फिटनेस का खुद ही कहना था एड ये चीज़ आने के बाद में लाइक जब ये न्यूज आई इसके बाद में भाई हमें ये कन्फर्मेशन मिला है कि जो रजद दलाल है उनको भाई पुलिस ने उठा लिया है पुलिस न पिछले रील में जो बाते भूलिए कि भाई कानुन वेवस्ता खराब नहीं करनी तो जो उसमें कमेंट करने ने चिंटु-बिंटु चोटे-चोटे कि तेरी पट गई भाई मेरी तो ना पटी लेकिन पहले दूसरे वोरियर को थारी सब छुडा लाओ उसा पुलिस ने जुडा के लाओ भ्यात में सोचना लडाई का ये वाली जब यार चीज बहार आई उसके बाद में आर साले लोगों को ये लगने लगा कि भाई अभी तो यार ये जो फाइट होने वाली थी वो भाई कैंसील हो चुकी है क्या आप लोगा क्या कुछ एक्षन है इस चीज के उपर मुझे कॉमेंट्स में आर अपनी उपिनेंस को जोर बताना एड एक्चुल में भाई उनको पुलिस ने उठा लिया था इस चीज को उन्होंने खुदी कन्फर्म किया सबसब पहले यार तो जब वो अपने घर आते हैं यार उनकी जब बेल वगेरा हो जाती है जेल से तो उन्होंने भाई एक स्टोडी अप्लोड करी देखिया आप लोग उन्होंने एक स्टोडी भी अप्लोड करी थी इसके बारे में जिसमें को कहते हैं गेट अ कॉल फॉम ओफिशल तो रिमूव दे लास्ट पोस्ट अब या भाई यह जो रचा दलाल एट अलसो राजबीर विद्टेस के कॉन्ट्री चल रही थी अभी तक भाई इसमें इतना वीडियो को अफ्लोड करी इस वीडियो मेर उन्होंने पर्टिकुलर लिया रोस्ट किया हिंदूस्तानी भाव को बट नॉट ओन्ली हिंदूस्तानी भाव उस वीडियो के बाई स्टाटिंग में उन्होंने एलवी शादो मैंक्सन की जो कॉन्टूर्सी हुई भाई उसको फ़ी भाई उने ट्रोल कर दिया गंदी लेवल पर रोस्ट कर दिया एटी वीडियो सार में आपको छोड़ी सी क्लिप को दिखा देता हूं देखिया आप लोग जाएक। अरा कितना चाटोगे चलो खरकोश को मारने चला भाई देख लो रिकॉर्ड कर रहे होगा अबा कोई ना अपनी सेना बोला लेंगा भाई सेना नहीं आएगे आपने उनका भी एड्रेस लीग कर दिया अबा कॉंट का एड्मिन है आप ही हो भाई तो मैं कितनी बार बोला अरे वाई रुको रखो रुको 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 इंगेजमेट बढ़गी गूरुडके थे अर याद होगा बे effort को काभी स frankly आज़ चाहि से पर उनके-гоरे बाच हदे है जो कि यार फोटो एक married women या फिर अगर आप कोई girlfriend है तो वो post करें तो अच्छी नहीं दिखती है यार कहीं पर भी किसी को भी तो होता कहा है कि उसी चीज के लिए भाई धनाश्री को कावी सदे ट्रोल किया गया था बट अब इसी ट्रोल के उपर यार धनाश्री ने रियक किया क्योंकि उनको कावी सदे hate भी मिल रहा था इंटरनेट पे उन्होंने एक post किया था है अपने Instagram पे वो आले आप वीडियो को देखिए Hi everyone, before I resume my Instagram, मुझे ऐसा लगा कि I wanted to share a few things, I felt like I should speak it out How are you feeling about this? It's that simple to ask and be a human first, then to put forward certain verdicts or opinions I have never in my life been affected by trolls or memes, cause definitely had a lot of maturity in ignoring or laughing it out loud until this very recent troll occurred. The reason it has affected me this time is cause it has affected my family and my near and dear ones Since you all have the freedom on social media platforms to speak your heart and characters out that you tend to forget or choose to ignore the sentiments of us and our families This led to the decision of taking a detox from social media and trust me, it was very peaceful But this also made me realize that if we make this medium so negative, then all we are doing is spreading hate and disharmony on a large scale Social media is a major part of my work and I can't give up which is why I have gathered courage today and my creative side here to come back on Instagram Just requesting you guys to be little more sensitive and focus on our talent and skill Cause at the end of the day guys we are all here on this medium just to entertain you guys But now we are Dhanashriki, when you have a statement, you have to be trolled in the internet सब्सक्राइब आप रहे हैं इंटरनेट पर साथ क्या बारे में आप देखी आप ठीक है भाई भसड मेरे साथ कुछ भी होती है गाली उन्हें पड़ती है अब क्या भाई जाट राज पूत भाईचारा शुरू से था आगे भी हमेशा रहेगा चातीस ब्रादरी भाईचारा हमेशा रहेगा लेकिन अभी क्या हो रहा ना कि कुछ लोग उन्हें परिशान कर समाज को मैंने कुछ बोला नहीं समाज मुझ से नाराज हो गया अगर समाज मुझ से नाराज है कोई भी जाट भाई मेरा मुझ से नाराज है और कोई भी मेरे मुझ से कोई अप्शब्द निकला पहले तो निकला नहीं अगर कोई भी मेरा जाट समाज का भाई नाराज है त को अगर साथ देंगे मेरा तो भाई फिर ब्रादरी से गा लिखाएंगे यह भी मुसीबत मेरा साथ नहीं देंगे तो तुम लोग गालिया दे रहे हो जोडी में भाई जोडी बनाते हो डांस करते हो लेकिन ऐसे मुसीवत के टाइम पे कहां है भाई आपके तो भाई पहली बाद तो कोई मुसीवत जैसा टाइम नहीं है सब कुछ बिल्कुल लोग के है बढ़ता है अपनी नेक्स न्यूस की तरह बड़ बात कर लेते हैं राणी के बारे में तो भाई राणी यार एक चीज़ पर अभी के डाइम पर बहुत जादे गुसा है बिसिकली हुआ क्या? क्या आप लोग को पता हुगा कि कुछी दिम पहले यार राणी की अभी शादी हुई है तो जो उनकी शादी की फोटो जास थी और सो उनकी जो वीडियोस में गरा थी वो भाई सारी की सारी यार फोटोग्राफर ने भाई डिलीट कर दी वो गुम गई उससे तो इसी चीज के उपर राणी ने रियक किया वो एक ट्वीट करते हैं और वो कैते हैं तो बिसिकली है वो लोगों से हैर सजेशन माग रहे थे कि भाई अब मैं क्या करूँ मेरी शादी के फोडोस वीडियोस वगेरा सब कुछ भाई डिलीट हो गई तो इसके नीचे देशी गेमर्स रियक करते हैं वो कहते हैं मैकस्टन इस ग्रेटर दैन दफोटोग्राफर विसकली है आर लोग मैकस्टन को कह रहे थे कि मैकस्टन को भाई वीडियोग्राफर रख लेना चाहिए था वो बढ़िया वीडियोस बनाता है थागेज मेरी येक करते हैं वो कहते हैं वर्स नाइट मेर बिकम रियालिटी देव या टेंडन कहते हैं फिर से शादी कर लो तो इसके बाद में आर चपादी गेमर भी रियाक करते हैं वो कहते हैं कोई बात नी नेक्स टाइम अच्छा फोडोग्राफर हाईर करना और तो क्रिजी दीप ने भी रियाक किया है और वो कहते हैं भाई लोस्ट मतलब उसने डाटा गुम दिया या कार्ड करफ्ट हो गया सेगंड वाले केस में हेल्प मिल सकती है अल्सो नेक्स टाइमें मैंस्टन को भुलाना कैमरा लगाने के लिए आप लोग क्या कुछ होते हैं इसके बारे में मुझे कॉमेंट्स में जहूर होता ना तो वो टीम से बाहर चले जाते हैं और वो नहीं खेलते हैं बट वही ओन दे अधर एंड पूरा कपूरा भाई 50 ओवर का जो वर्ल्ड कप है वो मुझे ने भाई इंजरी पर ही निकाला इंजड थे फिर वे यार वो खेल रहे थे तो ऐसा ही एक बंदे ने लाइक मोहमाद शामी का एक फैन दाउस ने ट्वीट किया था इसमें वो कैता है शामी भाई गेब इस हंडिट परसेंट एवन वर्ल कप इसके लिए ये बंदा यही के रहा था कि वही शामी भाई ने इंजरी में होकर भी पूरा का पूरा वर्ल कप निकाला बट भाई ये जो हार्दिक पांडिया है वो वर्ल कप से बाहर हो गया इंजरी का बहाना बना के क्योंकि इसको आईपियल केलना था इसलिए यह बंदा ट्विट किया था इसमाले चामी ने खुछ लाई क किया इसलिए यहार लोगवी करणवी शोसल मेडिया पे यही कर रहे हे कि मुखमद चामी ने ट्रोल किया भाई यहार दिक पांडया को आप लोग क्या पनितने कने लिए बम इसको इन ने जएटनी आपलोको नेक्स वाली वीडियो में पीस आउट